हेलो बच्चों आईए आज हम लोग पार्ट चार का जो सुभास्तानी है इस पार्ट का नाम क्या था सुभास्तानी तो इसका आज हम लोग अभ्यास प्रश्म पढ़ेंगे अभ्यास देखिए और मैंने इस लोग का अर्थ सहित्व्याक्षा किया है और वेकैं मैंने आपको समझयाने प्रयास किया है कि दो वीडियो गड़ी थीजी prim कि विस दो जखेऊने का पूंड़ता है और मुझे कुर्ण विश्वास है कि आपको बाते पिसमझ में भी आई होगीnyt कि यदि अगर नहीं आई हैं तो आप मुझे मेरे पर्सनल नंबर पर या उसी में कमेंट करके कैसे भी आप मुझे पूछ सकते हैं आप तो आईए हम लोग आज अभ्यास पढ़ेंगे कि तो अभ्यास में जो पहला आपका देखिए जैंको प्रस्मुत्तर तो मैं आपको बताओंगा नहीं कि आपको अपने आप धूढ़ना है यह कि पैच्छा में गद्र से और पद्र से प्रस्मुत्तर धोड़ने के लिए है मैं आपको सारी चीज़ इस परख्रूप से कर दिया हूं मैंने आपको अर्थ बता दिया है इस लोग पढ़ा दिया है उसका भावार्थ इस परच्रूप से मैंने आपको बताया है आपका अपना कर्तə और बनता है कि खालय स्थार्न ऑист सही में दिया हुआ है कि में आप अस्मी असमी का ऑंधातू हैै कॉं सा लकाल है कौन सा पुरुष है कौन सा वकार है तो तरली इन ऐस फ्हुट काया है यज्धात.. अधातू लंटलाकार उत्तम पुरुस्त एक वचर ये इसमें किताब में आपके ये दिया हुआ है आप जैसे घननती दिया हुआ है क्या दिया है गननती दूसरा दिया है गननती लेकिन गननती पुस्तक में आपके नहीं दिया है तो ग्रिणांती है ग्रिधातु और जुगवसा यां ग्रिणा जुगवसा तो ग्रिणा धातु है ग्रिधातु ही है और यह लटलाकार का लटलाकार मनें वर्तमानकार वर्तमानकार का प्रथम पूरुष प्रथम पूरुष का बहुवचन यह ग्रिणांती जो है ग्रिणातु का लटलाकार प्रथम पूरुष प्रथम पूरुष प्रथम पूरुष प्रथम पूरुष का बहुवचन मतलब हांती भी मारने अर्थ में भी प्रयोग किया जाता है तो जैसे हरती क्रीधातु एक हरती माने चुराता है और ह्री हंती माने हरन करता है मारता है दो धातुए बनती हैं लटलकार प्रथम पूरुष बहुवचन सेव जीजें ये दोनों एक जैसी अब इसी पकाल छी अन्ते छीप छै धातु है छै अर्थमे छै माने नस्ठ होना जैसे छी अन्ते छी अन्ते छीप सेध हातु है और लटलकार प्रथम पूरुष बहुए जाए ना अब इसे प्रेकार दिया है करिशयति will completely ऐता है करिशयति माने क्रीढत्षाद्व करने रिट लाकार माने भविस्यकार, करिशता करिशती और यह रूप चलता है, कि प्राठम कुरुस का एक बचा तो इय कि यहुट को ईए व्याकरन का यह है आपको बता जिए कि से दाथू लकार कुरुस और वचन लिखना था अभज देखिए, आभ्यास में दूसरी चीज याकरण की क्या दिए हुई है परियाए सब्द भी लेकिए परियाए एक सथिक भी होते हैं मैं आपको अपने अंसार बता रहा हूं जैसे इसमें दिया है गंगा गंगा देव नदी इसमें दिया हुआ है उदारण में इसे परकार संता संता में साधु महापुरुसाहा पुरुसाहा ये घोसा ठीक है और सिखे रहा गिया हुआ है सिखर रहा माने चोटी ही चोटी ही सिखर माने चोटी हो उचाई सबसे उचाई ना कि उच्चे सिखरो माने प्रवत की चोटी तो अब देखिए वी रहा एक दिया है वी रहा वी रहा तो बलवन्ता भी हो सकता है बलवन्ता बलवन्ता और भी बहुत परियावाची है आप चाहे तो देख सकते हैं सट पदा हाँ सट पदा हाँ सट पदा माने भवरा हाँ भवरा हाँ तो ने नियोग ने त्रयोग ने त्रयोग ने त्रयोग यह तो इस प्रकार से यह परियाए सब्द है अच्छा एक चीज़ बताता हूं इसमें दिया है रेखांग की पदा नाम देखे आपको व्याकरण का समधान करने करें रूप्यात करने पड़ी जैसे तो इससे प्तवार मम का रूप चलेगा удивisther तो आप लोग विछाब करिए कि जब यह बालका बालकाद ना title छालता है इसी तरह है चलेगा तो अब इस प्रकार से ये आपको रूप्याद करना पड़ेगा जब तक आप रूप्याद नहीं करने तो मेरी बतें अधूरी समझ में आई किए मैं बढ़ा इत्वर्ष्ट बोल रहा हूं आदिया दूरी समझ में आएगी और हो सकता है कि किसी को एक परसेंट भी नहीं इसलिए कि इसके लिए आपको खुद को प्रयास करना हो जैसे इसमें लिखा है ते सरवत्र मिलंती ते कि सरवत्र कि मिलंत पालत कि अविसको बनाना रहत क्या प्रषत बनाना कहांपर रेखा कि लिए क्विए कहांपर खिचिविए थे के इंस सरवत्र मिलंती अब आप देखें कि यहांपर लिखा है ते मने कर चलता है सा तय वह वक दोन और वक 3 मने वक वुसाबано मिलते हैं कि अब यहां पर तो हो रहा है कि वेज सब हार देगाई मिलते हैं लेकिन अब हमको प्रश्ण करना है तो कैसे प्रश्ण देरेंगे तो जैसे ये लिखा सा, तव, ते वैसे लिखा कह, कव, के तो यहाँ पर क्या लगाएंगे? के बहुवचन है, क्या है? बहुवचन है ते, ते क्या है? बहुवचन यह ऐसे रूप चलता है, साह, एक वचन, तव, दुवचन, और ते कि यहां पर जैसे दिया है ते सरवत्र मिलनती आइसे लिखेंगे यहां पर के वल परिवर्तन करेंगे के के लिखेंगे इसको अटा करके कर देंगे के सरवत्र मिलनती तो यहां पर प्रशन बन गएば को प्रशन गया कौई सबी जगें मिलते हैं अब इसी प्रकार कि इसमें दिया है दानेन विए रहा हैं है अब यह दिनासम दूसरा दिया है दानेन है चाहिए अब दानेन विए रहा है है अब यह दिनासम तो अब इसमें लिए लिखा है कि रेखांकी पदानाम इसको प्रश्णवाचक में परिवर्थित करना है यह इसको जिसके नीचे लाइंग खीची हुए इसके नीचे लाइंग इसको परिवर्थित करेंगे जो प्रश्णवाचक है उसमें क्या होता है क्या कौन कैसे किसलिए यह आईसे ही अब यहाँ पर जो दिया है दानें अब हमको यह पर पूछना है तो क्या लगा देंगे दानें कौन रखती है तो दानें का रूप चला ये बालक तरह दान सब्द हैं दाना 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 दानें तृतिया का एक बचन तुलियों और यह किसे प्षिजर वाज़ा गश्राम मतकंत कैसे चलब डम vy गश्राइब को ूजले आरे नियुक्त कि आप कहा के रुब का करुप कि ऊपल रूप की तरथी कैसा अब कर अथा प्र चुर् knew K काओ वे वेट संनल चाहर को काण और कें चैक्गे डानयम्त एक कि न rif प्रश्णवाचक बनाने की इसलिए पहले कहका रूपयाद कीजिए जब यह रूपयाद कर लेंगे तो प्रश्णवाचक बनाना प्रश्णवाचक बनाना आपके लिए बहुत मुश्कीन है तो आप इसको आज पार्ट में लिए और याद करिए और अगली बार से जो है आपको क्लियर हो जाएगा तो आपको जो है मैं आपको कहका रूप लिखवा रहा हूँ और कहका रूप आप लोग लिखेंगे तो बहुत ध्यान देंगे बच्चो मैं आपको कहका रूप लिखवा रहा हूँ तो यह है आपको बता दूँ एक बचन एक बचन दुई बचन और ये बहु बचन ठीक है? पत्मा विलाक्ती जुदिया विलाक्ती तिर्थिया विलाक्ती चतूर्थी विलाक्ती पंचिमी विलाक्ती सस्थी विलाक्ती और सब्तमी म्हक्ति संबोधनिस में नहीं होता तब देखिए कहा कउ के कम कउ कान केन काभ्यां कई केन काभ्यां कई अब कस्माई काभ्यां के भ्यां के भ्यां कश्मात् कस्मात का भ्यान के भ्यान कस्यर कयो हो कासाम और कस्मिन कस्मिन कयो केस कस्मिन कयो केस ये रूप है एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ इसमें भी साथ और इसमें भी साथ कासा पूरी भरत्यों के इंसार लिखा हुआ है लेकिन ये क्या है? मैं आपको बता दूँए पुरलिन है पुरुस लिंग ठीक है न है इसको हम लोग पुरुलिन कहते हैं इसको को पुरलिन लिखा जाता है aos पुरुलिन हिए तो यह हो गया पूरलिंग आप इसमें जैसे हम पूरुस के नाम पर जबाता है तब हम कहता के का बना सकते हैं लेकि इस्ट्री लिंग भी है और उसमें नपूर्ण सक लिए तो आज मैं आपको एक यह दे रहा हूं आपको यह पूरलिंग का याद करना है फिर अगली वीडिय करने उसमें हो को जाएगा आज के लिए बच्चों यह आपको होमबर्ण है और आज के लिए इतना ही जो बात मेरी आपको समझ میں ऎंसे आए आप लोग मुझसे दस बार पूछने का और हैं आप बशसकों मुझस सकते हैं मैं आपको निसंदेश बताऊंगा और आज के लिए इतना ही मैं आपको आगले वीडियो में मिलूंगा आज के लिए धन्वाद